विज्ञान कई अंसल जे रहसेओं से परदा उठा चुका है और कई ऐसे रहसे हैं जिन पर से परदा उठाना बाकी है मगर लोग ऐसे रहसेओं को आध्यात्म से जोड़ कर देखने लगते हैं या फिर अद्रिश्य और पराशक्ति मान पूझने लगते हैं आपको बता दे कि प्राचीन काल की कुछ ऐसी चीजे हैं जो कब और कहाँ से आई हैं किसी को नहीं बता उन मेँसे कुछ रामयोक के समय से जड़ी चीजे हैं जिन मेंसे कुछ चीजों का जिक्र तो गरंतों में भी किया गया है लेकिन इसका scientific あर्थ नहीं मिल पाया है चलिए आपको बताते हैं क्या है वो और क्यों वेग्जानिक इसका सठी कांसर नहीं ढून पाई Spanish Stonehenge पुरा तत्य विदों को दक्षडी स्पेन में 500 से ज़ादा खड़ी पत्थरों का एक विशाल इलाका मिला है ये महापाशाणकाल की जगा बताई जा रही है जो पूरे यॉरॉप में सबसे बड़ा इलाका हो सकता है पुर्टगाल से लगे स्पेन की सीमा के दक्षडी भाग में गुआडियाना नदी के पास एक प्रांत युएल वा में ये पत्थर पाई गए हैं ये पत्थर करीब 1500 एकड में पहले हैं इस जमीन को एवोकेडा के पेड लगाने के लिए रखा गया था लेकिन पर्मिट देने से पहले अधिकारियों ने इस साइट का सर्वे करवाना बेहतर समझा क्योंकि उन्हें लगा कि इसके बीचे कोई पुरा तात्विक महत हो सकता है सर्वे में इन पत्थरों के बारे में ज्यादा जानकानी मिली ULY University के शोद करताओं का कहना है कि इबेरियन प्राइदीप में एक साथ एक समू में खड़े पत्थरों का ये सबसे बड़ा और सबसे अनोखा संग्रे है उन्होंने कहा कि हो सकता है कि ला टॉरे ला जनेरा साइट पर सबसे पुराने खड़े पत्थर छटे या पाच्वें सहस्त्राप्दी ईसापूर्व के दूसरे भाग के दौरान बनाई गए हो यह इरॉप का एक प्रमुक महापाशांड स्थल है यहां खड़े पत्थरों की कुल संख्या 526 है कुछ जमीन में अंदर तक दबे है साइट पर उन्हें बड़ी संख्या में तरह तरह के प्राचीन पत्थर मिले जिनमें खड़े पत्थर, डॉलमेंस, टीले, ताबूत जैसे पत्थर के बक से जिने सिस्ट कहा जाता है शोद करताओं ने कहा कि खड़े पत्थरों में 526 अभी भी खड़े हैं या जमीन पर पड़े हैं इन पत्थरों की उचाई एक से तीन मीटर के बीच है उत्तर पश्यम फ्रांस में कारनेक महापाशान स्थल पर करीब 3,000 खड़े पत्थर हैं शोद करताओं का कहना है कि यहां एक सीध में लगे पत्थरों की 26 लाइने हैं और दो क्रॉमलेच हैं यह दोरों पहाडी की चोटी परिस्थित हैं कई पत्थर जमीन में गहरे दबे हुए हैं उन्हें बहुत साफधानी से खुदाई के जरिये निकाला जाएगा यह काम 2026 तक चलने की उम्मीद है अब बात करते हैं जंगल में मिले इस शेहर की जंगल के नीचे से सद्यों पुराना शेहर मिला है इस शेहर में कई मंदिर, घर और बाजार होने के सबूत मिले हैं हाल में इस शेहर की खोज हुई यह शेहर माया सभीता से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है इस शेहर को तलाशने के लिए पेचानवे वर्गी किलोमीटर इलाके में फहले जंगल का हवाई सर्वेक्षर किया गया माया सभीता से जुड़ा सद्यों पुराना एक शेहर जंगल के नीचे से मिला है इस शहर में कई मंदिर, घर, बाजार और नहर होने के सबूत मिले हैं शहर को खोजने के लिए लेजर इमेजिंग टिकनॉलिजी का उपियोग किया गया है शोदकरताओं को ये पुराना शहर एक अभियान के तहट मिला ये शहर मैकसिको के घने जंगलों के बीच में मिला है दरसल शोदकरता कलकमुल आर्केलोजिकल साइट के पास रिसर्च कर रहे थे तब ये शहर मिला, एक रिपोर्ट के मताबिक इस पुराने शहर में कई खंधर मिले हैं ये जगह कलकमल आर्केलोजिकल साइट के अंडर में आती है। शोदकरताओं ने जंगल के अंदर छेपे इस शहर को तलाशने के लिए लेजर इमेजिंग, डिटेक्शन एंड व्रेंगिंग तक्निक का उप्योग किया। टेक्सास में मौझूद दर नेशनल सेंटर फॉर यर बोर्न लेजर मैपिंग ने 95 वर किलोमीटर इलाके में फैले जंगल का हवाई सर्विक्षट किया। शोदकरताओं ने अनुमान लगाया कि यहां की जंसंक्या 50,000 रही होगी और ये शहर 150 किलोमीटर के इलाके में फैला ह हुआ होगा। शोदकरताओं ने बताया कि 60 से जादा अलग अलग स्ट्रक्शर अर अंडर्डाउन कॉंप्लेक्स के अंदर मिले हैं। जिस्तार्चस ने इस बारे में बताया कि जंगल के बीच से कई मंदिर बाजार मिले हैं। यूमन जौबॉन। इसराइल के तड़ पर से एक प्राचिन जबड़ी की हड़ी कम से कम 1,75,000 साल पुरानी है जो वैज्यानिकों को बेहद हैरान कर रही है। क्योंकि इतने सालों पुराना इंसान का जबड़ा मिलना नामुम्किन है और ये हमारी अपनी प्रजाती के एक सदस्य की थी। पास में ही सोफिस्टिकेट पत्थर के औजार मिले। ये खोज अफरीका के बाहर अब तक का सबसे पुराना मानव जीवाश में है जहां होम उसे पिंस के उत्पत्ती हुई थी। ये उस समय को पीछे धकेलता है जब आधुनिक मनुश्यों ने लगबग साथ हजार बर्शों तक अन्य महादुईपयो जोखिम का काम करना शुरू किया और सुझाओ दिया कि लोगों ने विश्यो पर विजय प्राप्त करने से पहले यूरेशिया सहस्त्राब्दी में कई शॉर्ट ट्रिप किये। हाला कि वैग्ज्यानिकों का मानना है किस जब्रे की हड़ी का मालिक शायद उन शुरुआती असफल खुज करताओं में से एक था जो यहाँ पर हमारी तरह खुज बनाया हो। हाला कि जब्रों की हड़ी जिसके अंदर अभी भी आठ दांत लगे हुए थे और खुदाई इसराइल के माउंट कारमेल के पश्चिमी धलान पर मिसलिया गुफा से की गई थी। आज ये स थल एक चटान के ऊपर से ढके मलबे की गड़गडाहट में गूँचता है। फिर भी लगबग दो लाग पचास हजार से एक लाग पचास हजार साल पहले इसके ढहने से पहले गुफा, विशाल और गहरी थी। मिस्टीरियस बॉक्स साल 1849 का एक ऐसा बॉक्स जिसके अंदर कई लोगों की जिन्दगी के रहसे और इस बॉक्स को कई सालों बाद खोला गया। दरहसल ये बॉक्स 1849 के समय का था जब इसे चीन और युद्ध के दौरान रहसे के साथ दफन कर दिया गया। लेकिन जब प में चीनी भाशा में शब्द लिखे गए थी। हाला कि जिस बॉक्स को कई साल पहले दफना दिया गया था वो इतने सारे खजाने के साथ कई सालों से दफन थी। लेकिन खूच करता इसका पता लगा ही लिया। दोस्तो हम हमेशा देखते हैं के अलियन से जुड़ा कोई ना कोई वीडियो सोशल मीडिया पर आता रहता है जिसमें हम दावा करते हैं कि ये वैग्णिक दावा करते हैं कि उन्होंने एलियन के उडंतशतरी को देखा लेकिन अगर हम आप से ये कहें कि कुछ समय पहले एक ऐसा ही ओडन तश्टरी पानी में देखा गया तो आपको हैरानी होगी हाला कि ये एक पथर के आकार का था और वेगानिक इस रहसी को सुलजाने में बिलकुल असा फल रही थी कि आखर ये है क्या दरसल एक दिन कुछ गोता खोरों को बांटिक साकर में पथर की कुछ संदचन टेनिया का खोया हुआ शेहर जिस का उलेक कई ग्रीक की कहानियों के साथ साथ एतिहासे ग्रंथों में भी मिलता है और ये अक्टूबर 2018 में खो जा गया था इस शेहर के अस्तित्तो का उलेक करने वाले स्त्रोतों से एक प्राचीन ओडिपस की कथा शामिल है जिसमें थिप पूर्व के मद्दे तक इन में से तीन शेत्रों में सबूत हैं कि इन में एक बार गरम पानी का नहर था और उन में से दो महराब में और बहुत अच्छी तरह से सनक्षित मिट्टी के फर्ष के साथ मौजूद थे लेकिन अब समाप्त हो गई इसके अलावा उत्तर में एक प्राचीन 15 मीटर गहरा कुआ पाया गया था और उसके बगल में एक ऐसा शेत्र जहां कंटेनर्ट सहिद प्रसाथ जमा किया गया था ये बताते हुए कि ये धार में कुप्योग के लिए एक साइट होगी तेनिया शेहर की स्थाफना टोजन द्वारा की गई थी 1100 के आसपास इसके मारतों को कैदियों द्वारा बनाया गया था तेनिया कई वर्षों से कुरिन थियांक शेत्र के सबसे बड़े और सबसे सम्रिद्ध शेहरों में से एक था उत्तरी पेलो पॉन्नी में लेकिन 2018 तक इसके स्थान का ठीक ठीक पता लगाना संभव नहीं था य इसी तमाम इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर नीचे दिये गए बैर आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत भूलिए